आपको बोलता हूँ आपके साइट से स्रिफ यह ही डेडिकेशन चाहिए एवरी डेडे पहुचो और देखते देखते आपका टाइम बन जाएगा ठीक है तो यहाँ पर यहां पर जितने भी डोग प्रेजेंट है अच्छा शिवा को बोलना एप में वीडियो नहीं दिख रहा है एक बार वीडियो देख लो और ओडियो भी नहीं आ रहा है यह लो आडियो वीडियो नहीं आ रहा है इनको आप में ठीक है वेट फॉर वाइल साहिल, I really don't know किता दाइम लगेगा, but approximately मुझे लगता है, मेरे अंदाजे से 5.45 से 6 के बीच, हम लग फ्री हो सकते 6 o'clock के पहले हम लग फ्री हो जाएंगे ठीक है? अरनव सेंग, till 15th is my sister's wedding, rituals, functions can we keep it on YouTube that day, sir, please, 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 sir क्या आप मजाक करते हैं, यह लोग? अरनव, तेरे घर शादी है, ऐसा किसी और की घर शादी रेका, किसी और की और की फंक्शन रहेगा, मेरा पुरा बैच यूट्यूपर हो जाएगा शरी है वो पेंदर जोगी मौनवख किया कि आपने? कोशनेर भूक सॉल्व करना था आपको? टेलिग्राम पर रात में, इवनिंग में, तु भी मोर प्रसाइज टेलिग्राम पर इवनिंग में, मैंने दोनों चप्टर के कोशनेर डाल दिये थे, फर्स चप्टर के तो खेर सेवी कोशन से, बट सेकेंड चप्टर येस, यूवे सपोस्ट तो सॉल्व थर्टीन कोशन कब बोला था? आपको मेसेज कर देते हम अगर आप बोलते तो बोला था यार, ऐसे क्या कर रहे हो? शेल्सक गवरी थोड़ा इंटरनेट अच्छा रखो, सबको क्लारिटी आ रही है, सबको बलर नहीं दिखता है, आप क्लियर है, ठीक है? तो थोड़ा सा इंटरनेट का इशू रह सकता है आपके साइड से, तो कभी-कभी आपकी जो आपकी क्वालिटी है, वो थोड़ा सा लो हो जाती है, हमवक किते थे दो, आप में दिख रहा है, आज बहुत क्लियर है, बढ़िया है, कुछ लोग बोल रहे है, भाई लैग नहीं है, तुम्हारे साहर से लैग रहता है वो, ठीक है? चलिये, लेट उस, लेट उस, विकली, विकली बिगिन और हम लोग आज का सेशन स्टाट कर रहे, सब लोग फेंस, क्वेशन नमर 15, बदे बदे टोड़े सेशन इस लास सेशन अव यूटूब टोमरो इट विल बी एपलिटी आप अप अली, टीक है? वियर स्टाटिंग विट निव टॉपिक तुमोरो तो बीटा का कंसेट एक बार रिवाइस कर लेते हैं, बीटा इस दे सेंसिटिविटी आप आवर स्टॉप विट रिस्पेक टू मार्केट इंडेक्स, मार्केट का इंडेक्स मतलब सेंसेक्स निफ्टी, यह जब बदलता है, तो अपना स्टॉक कितने से बदलेगा, इसका रिलेशन्शिप निकालने वाले फैक्टर को क्या बुलाते हैं, बीटा, ओके, सो बीटा का नाम बीटा ही क्यों है, आई टोड यू येस्टडेए, पास्टेस चेंजिंग वाल्यू इसलिए उसे बीटा बोलते हैं, दूस किस मार्केट का इंडिकेटर है, बीटा इसका इसका तो सबको पता या, इसलिए इनीचे निचे नहीं होती है, यहाँ पर तॉप थर्टी कंपनी बीटा इसलिए जाता है, तॉप के 30 कंपनी जोकेट चेंजू लिस्टेद है, उनको सिलिक किया जाएगा, जो अलग अलग अ से रहेंगे और उनका weighted average उनका weighted average जो निकलेगा उसे हम बुलाते है sensex, तो जैसे sensex में हर किसी stock को अलग एक weight दिया हुआ है, depending on वो company का capitalization, market capitalization कितना है, और उसमें market capitalization में भी there is a concept called as free float क्या बोलो, free float उसके basis पर आपका weight है वो decide होता है, what is free float सर्थ, सबस्थ एक company है company के पस जितने भी shares दे उसमें से promoter का holding अगर निकाल दिया जाए तो market में जितने shares trade करते उसे बोलते free float बोले एक बार free float क्या होता है पूरे shares में से promoter's holding निकाल दो जितने भी अब market में shares trade हो रहे उसे हम बुलाएंगे free float समझ गया जिस company का market capitalization in terms of free float ज़्यादा है उसको weightage ज़्यादा है तो ऐसा है कि मेरी company suppose promoter holding maximum है hardly कुछ shares बाहर list मिनने मतलब public के पास है बाकि सब मेरे पास ही है मेरे company का total market capitalization भी बहुत ज़्यादा है तो क्या मेरे shares वहाँ पर indicator में जाने ज़रूरी है या उसको ज़्यादा weight मिननना ज़रूरी है क्या नई that is not the criteria public के पास आपके shares ज़्यादा होने चाहिए that is the criteria समझे इसको क्या बगते free float market capitalization free float market capitalization by the way what is the meaning of market capitalization market capitalization is nothing but market price per share into number of shares market price per share into number of shares जिसको आपलोग commonly market cap के नाम से जानते हो market cap के नाम से जानते हो समझा के सबको yes कोई बात ने जिनको app में problem आ रहा है video अटक रहा है तो आप youtube पे shift हो जाओ कोई बात ने ठीक है video अटक ही गया actually अटक अटक के चल रहा है video जाओ कोई बात ने ठीक है कोई बात ने जिनको भी आज आप में problem आ रहा है आप डिरेकली youtube पर चले जा सकते हो ठीक है इंदरजीत बोल रहे है like किसी public company था pre yes तो pre float market capitalization concept clear market के अंदर जितने भी shares listed है सबको weights मिलेगा क्या नई top 30 companies को मिलेगा और उनके weighted average को हम क्या बुलाएंगे market capitalization और उसके अंदर भी public के पास जो shares रहते हैं उसको free float market capitalization weight किस के अनुसार रहते है free float market capitalization के अनुसार रहते हैं तो इनके weighted average को हमने बुलाया sensex जैसे इसको sensex बुलाया वैसे निफ्टी नाम का भी एक concept है किस चीज का indicator हो NAC का indicator and what it says top 50 companies listed on national stock exchange उनका average और उसको हम बुलाते है nifty इसलिए उसके नीचे 50 लिखा रहता है nifty के नीचे 50 लिखा रहता है आपने दिखा रहेगा तो कभी nifty 50 और इसके अंदर भी criteria same ही है top 50 companies listed on national stock exchange उसका weighted average nifty के लाय जाता है जैसे nifty और sensex आपको पाता है वैसे ही bank nifty नाम का भी एक concept होता है तो वो banking industry के लिए समझे तो ऐसे indicators होते है तो आपन पर्टिकुलरी बात कर रहे है NSC, BSC के indicators की sensex nifty की तो इनका relationship और मेरे stock का relationship को major कौन कर रहा है beta major कर रहा है are you clear, very clear about beta यह तो कल हमने example लिया था कि sensex 10% नी चाहिएगा मेरा stock 25% नी चाहिएगा तो मेरे stock का beta बन गया 2.5 times मेरा stock का risk market से ज़्यादा है तो obviously मुझे returns भी market से ज़्यादा चाहिए market अगर 11% return दे रहा है तो मेरा stock का return 11 से ज़्यादा चाहिए common sense यह सब आप लोग आगी के chapter में सीखो के cost of capital में there is a concept called as CAPM approach जब वहाँ पर आएगा तो मैं आपको यहाँ का relevance समझाऊँगा don't worry उस बहाने यहाँ का revision भी हो जाएगा secondly sensex अगर 10% से नीच आता है मेरा stock सिर्फ 5% से आता है तो 0.5 का beta हो गया मेरा risk market से कम तो मेरा return भी market से कम ही रहेगा obviously and last case में मेरा risk और market का risk equal है क्योंकि beta value 1 है तो obvious सी बात है मेरा जो return है वो equal to market होना चाहिए correct क्या यह बात है आपको याद रहेगे आगे तक very good अब बताएंगे homework कौन से था आपका 3 and 12 all of you first come to question number 3 a very very easy question very easy question Shriya is saying sir question bank solve करने के लिए question first worst stroke में correct आगे सभी 1.15 hours में कितना टाम लगा आपको पूरे question solve करने में 45 minutes से एगंटे से देर गंटा किसी को 1.5 hour के उपर लगा रहेगा 2 गंटा नहीं लगा 2 hours लग गए आपको भी 2 hours इधर किसी को solve किया रहेगा तो पताचे लगा solve किया क्या पीछे कितना टाम लगा आप नहीं solve किया दोन चप्टर का किया वो तो first chapter सेम ही थी first chapter का तो सेम ही था second का अलग था ठीक है calculate the degree of operating leverage, degree of financial leverage and degree of combined leverage for these firms and क्या लिखा है interpret the results, आपको results भी interpret करने आया क्या नहीं comment नहीं लिखे साथ में बस करेंगे ठीक है output दिया है units में fixed cost दिया है variable cost per unit दिया है interest के expense का amount दिया है unit selling price दिया हुआ है क्या करोगे बताओ मुली income statement directly तो सबसे पहले शुरुवत करेंगे sales add their rate अच्छा अलग अलगे तो फिर add their rate नहीं बोल सकते हैं हम लोग sales का amount है output into selling price per unit 3 lakh into 3 rupees 9 lakh rupees everyone second case 75,000 into 25 18,75,000 third case 5 lakh into 0.5 2 lakh 50,000 less करेंगे variable cost first case it will be 3 lakh into 1 rupee without Kelsey 3 lakh तो बचाओ अमांट 6 lakhs what you will call this contribution second scenario it will be 75,000 into 7.5 5 lakh 62,500 very good बचाओ अमांट 13,12,500 last scenario 5 lakh into 0.1 50,000 remaining amount 2 lakhs all of you getting this minus किया अपने fix cost तो मिला आपको E, B, I, T fix cost question में printed 3 lakh 50 less कर लो कित्ता मिलेगा 2 lakh 50,000 सब लोग second case में 7 lakhs less कर दो कित्ता मिलेगा 6 lakhs 12,500 last case it will be 75,000 remaining amount will be 1 lakh 25,000 less करेंगे interest जिसे fix cost भी गिवन था पैसे interest भी गिवन है 1st case 25,000 so obviously your remaining amount is 2 lakh 25 you will call this as E, B, T and friends 2nd case interest is 40,000 remaining amount is 572 500 last case nil तो answer will be 1 lakh 25,000 everybody taxation है क्या? नहीं EBT तक सब final है इधर तक क्या answer था? DOL निकालना है DFL and DCL तीनों का formula लिखा आपने contribution divided by EBIT EBIT divided by EBIT I hope कि आपने serial number होगा डालके क्या रहेगा अच्छे से and last case में DOL into DFL ता आपके answers जो है A limited के 2.4 1.11 2.67 सही है क्या? everyone सही है, correct है, correct है, सब लोग online में भी very good next B limited के केस में आपका answer 2.14 1.07 last case 2.29 2.29 क्या? 2.29 last case 1.6 1 1 1.6 head down allowed नहीं नहीं तो तू मा रखाएगा अभी तक तो class शुरूआ भी नहीं होई homework चल रहे homework किया क्या में आपने? check कर बाजू है किया है correct है के check कर सिर्फ देख देख तो थोड़ा अच्छे से directly हाँ हाँ बोल रहे है तो correct है? हाँ ध्यान दे, ध्यान दे, head down नहीं होना चाहिए अगली बात तेरी जिमन दर यह now see interpret the result में result के interpretation दो आएंगे ध्यान से सुनू पहले जो हमने किया था न वो interpretation पहला वाला रहेगा जहां पहर हम लोग देखते हैं sales किते हैं हम लोग देखते हैं और हम लोग देखते हैं leverage किते हैं और डूसरा interpretation यह भी करेंगे कि company C limited जो है उस case में आपका DFL one time है इसका मतलब company C limited का financial leverage नहीं है one time leverage means no leverage और leverage कैसे मिलेगा उसको? उसको interest का amount ही 0 है अगर interest का amount ही 0 है तो obviously financial leverage is also not there तो सब्स वीरों को financial leverage क्यों नहीं आता? leverage इसकी value कभी भी 1 से नीचे नहीं होती 0 से 1 का बीच leverage नहीं आ सकता leverage negative आ जाएगा leverage 1 से आगे आ जाएगा 1 आ जाएगा बट 0 से 1 के बीच नहीं आता है और अगर है तो वो कुछ तो question में गड़ बड़े ठीक है? तो चलिए यहाँ पर हम लोग comment करेंगे सबसे पहले company A limited A limited is having first will be A limited A limited is having sales के अब तक बो क्या लगता है आपको moderate क्योंकि वो B से कम है मगर C से ज्यादा है profit के अब तक moderate है तो लिए को आपर A limited is having moderate sales and moderate profits what about the leverages A का leverage जो है वो B और C से दोनों से जादा है so what do you say highest risk तो यहाँ पर हम लिखेंगे A limited is having moderate sales and moderate profit but the company is having highest risk since both both dual and DFL are high both dual and DFL are high किसके मुकाबले बोल रहे है आप यह B and C के मुकाबले बोल रहे है ठीक है second के साथ है B limited का B limited का के साथ है बोलो B limited का क्या लग रहे है आपको sales के से है highest है और profit के साथ है highest है और leverage के से moderate है performance good है क्या यहाँ पर performance good है क्यों balanced risk के साथ तुमें maximum returns मिल रहे है यही तो target है अपना तो यहाँ पर हम लिखेंगे B limited is having B limited is having highest sales and highest profits in spite of that it is having what moderate DOL moderate risk moderate risk since both DOL and DFL are moderate does performance is very good performance is very good चोड़दार performance है सही है now what about C limited C limited का sales सबसे कम है profits सबसे कम है leverages सबसे कम है काश्याइब कास्याइब कंसर्वेटिव तर चार leverage के कॉमिनेशन देखिते हैं वो उस category में आता है फिर ये कोंसी कंपनी होती है कॉश्याइब जिस कंपनी को रिस्क का appetite ही नहीं होता है, risk लेने का हिम्मत ही नहीं होता है, उस company को बोखते है, cautious and conservative company, सबको समझ रहा है क्या है हम, तो ऐसी companies में investment करकर कोई फाइदा नहीं है, because इनको कोई advantage नहीं मिल रहा है, ठीक है, तो इस company ने तो एक और चीज़ किये, इसने financial leverage ही नहीं लिया कुछ, because financial leverage का value 1 ने मतलब no financial leverage, तो यहांपा नहीं लिखेंगे, C limited is having lowest sales and lowest profits with lowest risk since DOL and DFL both are lowest C limited is not having advantage of finance of business finance of business since DFL is one time no advantage of finance of business since DFL is one time नज़र आ रहे है सबको since DFL is one time cautious है, conservative है company, company का performance अच्छा नहीं है, sales भी कम, profits भी कम, risk भी कम, ऐसी company progress नहीं कर पाईगे, आपके share की value नहीं बढ़ेंगे, समझे क्या, आपको लग रहा होगा, आप लिख रहे हैं, अगर आप नहीं लिख रहे हैं, ठीक है है, चल यह done, यहां तक का part सबको clear है, सब लोग मेरे साथ है, next, अच्छा यह बताईए, homework सबने किया, numerically, numerically सबका correct है, and comment part में, जो कल हमने comment किया था, वैसे आपने सोचा था इसके बारे में, लिखा नहीं बठ, सोचा आपने, अगली बार लिख भी देना, exam में सिर्फ सोच कर मता आना, next question is, question number, 12, 12th question का answer बूल बठ, DTL मतलब क्या था, DCL, DTL is DCL, degree of total leverage, degree of combined leverage, एक ही बात है, सही किनी जेश, हां, चलो बताओ, बेच जो, बेच जो, what is, what are the amount of sales revenue, and fixed cost of operation, हां, flow of answer बताओ, कैसे कैसे, पहले क्या निकलेगा, बाद में क्या निकलेगा, पहले मैंने EBIT निकाला, EBIT निकला, कौन से फ़र निकलेगे, DFL is equal to EBIT, divided by EBIT, minus interest, minus preferential dividend, divided by, 1 minus tax, पहले क्यों, तो चलो, वो निकाल लेते हैं, सबसे पहले, तो, DFL is equal to, DFL is equal to, EBIT, divided by, मेरे माई कावर्स कमोंगे अश्या तोड़ा सा, EBIT, divided by EBIT, minus interest, minus PD, upon, 1 minus tax, आपका DFL, कितना टाइम्स है? 2, 2 is equal to, EBIT, divided by, EBIT, EBIT minus, 60,000, 60,000 minus, 40,000, 40,000, divided by, अच्छा, डारेक्ट वो दिया, नहीं, 16,000, divided by, 1 minus 60%, 1 minus 0.6, therefore, EBIT is equal to, 2 lakh, 2 lakhs, आंसर सबका करेक्ट है क्या हूँ? इसका solution का, पूरा तरीका आपने क्लास में, 2-4 बार डिस्कस किया था, correct? आगे बोलो, EBIT तो आगया, अब क्या किया आपने? फिट, DFL का दूसरा, individual formula लिया, EBIT divided by EBT, उससे EBT निकाल दिया, DFL का दूसरा formula, EBIT divided by EBT, और उससे उसने EBT निकाल लिया, correct है क्या वो? गलत है, सरासर गलत है, भाई, DFL का दूसरा formula, इदर applicable ही नहीं, यह जो तुम बोल रहे हो, EBIT divided by EBT is not allowed, when there are, preference shares, Mike, पीशे बास कर दू, हाँ, बताईए, Mike, Mike, हाँ, हाँ, सर, आपने वो, DATL, RDFL दिया है, उससे DSL निकाल लेंगे, अगर, DOL, हाँ, DOL निकाल लेंगे, DOL is equal to, DCL divided by, DFL, DFL, DCL कितना, 3, 3, divided by 2, 1.5, 5 times, करेंगे, हाँ, सर, अब क्या करेंगे, DOL का formula युच करेंगे, contribution divided by EBIT, उसससे contribution निकल लेंगे, very good, मैंने तीन बार रुपिट किया था, कि EBIT is the connecting link between the two, याद है क्या, तो इसलिए, ज़िए, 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 से variable cost minus करेंगे, is equal to contribution, उससे sales मिल जाएगा, sales पता है नहीं है ना, what are the sales पूछाओ रहाँ, reverse जएंगे, sales minus variable cost is contribution, contribution plus variable cost is sales, but variable cost दिए है क्या, yes sir, दिए है, दिए है ना, very good, तो फिर यहां पर लिखेंगे, therefore sales is equal to, contribution plus, variable cost, variable cost which is equal to, three lakh plus, two lakhs, two lakhs, your answer comes to, five lakhs, five lakhs का sales, yes sir, बुलिये, करेंटे है क्या, yes sir, और क्या पूछा उनने, fixed cost पूछा, fixed cost कैसे निकाल आपने, sir, contribution minus, contribution, sir, balance ही फिकर, फार्मोली से वेगा, fixed cost minus contribution, equal to EBIT, उससे को ये करेंगे sir, fixed cost minus contribution, fixed cost, contribution plus fixed cost, contribution minus fixed cost is EBIT, EBIT और contribution का difference, yes sir, बला बरे कि नहीं, contribution minus EBIT gives you fixed cost, yes sir, ये कोई नेया formula है क्या, नहीं sir, वो statement, मैंने क्या बोला आपको, कि अगर आपको visualize नहीं होता है, कि अगला step क्या रहेगा, तो rough में statement निकाल लो, automatically answer मिलते हैं आपको, minus EBIT, EBIT, ये कोईने क्या आपको रेक्टी इस, 3 lakh, 3 lakhs, EBIT इस, 2 lakhs, 2 lakhs, ये अंसर इस, 1 lakh, 1 lakh, बल ये पूरा करेक्ट है? Yes sir, सबका करेक्ट है? Yes sir, असान है? Yes sir, very good, very good bita, superb, बड़ी आजारे हो, और कोई ओंवर था 15th question बाकी है 15th question पर आ जाओ कल हमने beta का concept देखा था आज हम उसके basis पर question solve कर रहे हैं और यह है आपका question number 15 जो बोलता है the following summarized the percentage changes in the operating income मतलब EBIT percentage changes in the revenue मतलब sales and beta for four pharmaceutical firms और यह firms है जिनके percentage changes in revenues percentage changes in operating income and beta दिया हुआ है ठीक है तो सबसे पहला आपका Aishwarya Limited percentage change in revenue मतलब sales है 27% percentage change in operating income मतलब EBIT 25% practically ऐसा हो सकता है क्या ऐसा practically हो सकता है क्या leverage के logic से ऐसा हो सकता है क्या नहीं हो सकता है नहीं हो सकता है बोलिए हो सकता है क्या प्रैक्टिकली नहीं हो सकता क्यों नहीं हो सकता क्यों नहीं हो सकता और percentage change in EBIT तो कम है I told you numerator कभी भी ज्यादा होता है denominator कभी भी कम होता है इसलिए तो leverage के answer 1 से नीचे नहीं आते unfortunately इस data के हद तक आएगा आपको note लिखना होगा कैसा abnormal data है ठीक है दूसरा शिल्पा limited देख लो या माधूरी limited या करीना limited देख लो हर जगा आपका percentage change in revenue जो है वो कम है और percentage change in EBIT जो है वो ज्यादा है सही है कि नहीं तो फिर ऐसे scenario में आपके सभी के betas easily आ जाएंगे कि इन सभी company के betas बोल रहो हो DOL आ जाएगा कि DOL because sales और EBIT का data दिया है इन्होंने DOL पूछा है आपको आ जाएगा देखो calculate the degree of operating leverage for each of the firm comment also comment तो वो अपन साथ में पास करेंगे use the operating leverage to explain why these firms have different beta operating leverage का concept use कर लो और बताओ कि यह firms के beta values अलग क्यों है तो क्या लगता है दोस्ता आपको पहले beta values आपका DOL निकाल ले देखो नीचे format पूरा ready है आपके लिए सिर्फ format पूरा ready है ठीक है तो बस एक काम करना उस format के ऊपर पहले DOL का formula लिग देना format के ऊपर पहले DOL का formula लिग देखो DOL is equal to percentage change in EBIT divided by percentage change in sales percentage change in EBIT divided by percentage change in sales मतलब ही revenue और EBIT मतलब ही operating income तो आईश्वरिया limited 27% यहां पर है 25 DOL किता आएगा 0.925 0.925 आप सोच रहंगे सर यह 0. कैसे आगया I told you यह abnormal data दिया है यह practically possible नहीं है question के अत्तक यह गलत information है मगर question तो आप नहीं दिया न सर्व मेरे मन के question नहीं हो या तो फिछले past examination है MTP है RTP है या institute का study mat में से लिया है श्री बोल रहे है सर एक doubt है बड़ वो type करना possible नहीं है तो मुश्किल हो जाएगा आपको कैसे बता उसर यह काम कर लो भाई मेरा mobile number ले लो उसी में वेज़ देना directly सर एक बार question number 12 फिर से explain करो ना सर कुछ भी मतब अती expectation हो गई है तो फिर से rewind करके सुन ले तो YouTube पर भाई AAD entertainment कैसे possible यार उसवक्त बोलते कोई problem नहीं आपन डिसक्स एक नहीं चार बार कर लेंगे अभी 12th solve की होई अपने को अभी जास्ट किते मिनट होए आट दद आज साल है YouTube पर रहेंगे यह lectures don't worry आप देख लो आराम से टेके don't worry और second case में क्या होगा बी लिमिटेड नहीं शिल्पा लिमिटेड हो शिल्पा लिमिटेड के case में क्या होगा 25 32 आपका अंसर 1.28 और बीट वाल्य दियाए 1.15 माधुरी लिमिटेड 23 परसंट 36 परसंट 1.57 आपका बीट वाल्य यह 1.3 करीना लिमिटेड 21 40 1.90 और बीटा वाल्य यह 1.4 ठीक है तो यह था आपका overall DOL का answer दो चीज़ों ने इने comment के अर्ट तक पूछा है सबसे पहले DOL पे comment करना है आपको और दूसरा DOL का और बीटा का relationship पे बात कर रहे हैं वो लोग second part में use the DOL to explain why these firms have different बीटा तो सबसे पहले मुझे सिर्फ DOL के basis पर comment बताऊ कौन बताएगा DOL के basis पर आप क्या comment कर सकते हो first इसमें risk कम है बात में risk बढ़ रहा है और बढ़ रहा है क्योंकि आपका DOL बढ़ते ही जा रहा है तो क्या बोलेंगे हम लोग बोलो माइक लो माइक इसके पास से बाजू में पास करो इधर इधर बोलो सर रिस्क बढ़ते जा रहा है मतलब company A के बाद P से 0.925 0.925 मतलब कम है पिर और थोड़ बढ़ है मतलब moderate हुआ है तीश्रे का भी moderate है और 14 का सबसे highest है तु बोल रहा है करिना रिस्की है और आईश्वरिया लिस्क रिस्क है वह है न DOL of Aiswara Limited is least तो रिस्क भी सबसे कम और दिरे दिरे शिल्पा, मादुरी और करिना Limited तक जाने तक रिस्क और बढ़ रहा है इनका DOL बढ़ रहा है और बढ़ रहा है तो ऑटमेटिकली इनका रिस्क अलिमेंट भी बढ़ रहा है और परेटिंग रिस्क बढ़ रहा है जाने मार्जिन आप सेफ्टी इन लोग का कम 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 हो रहा है खरेट? सो राट दिया रहा है ए पार्ट का कमेंट ओन दियोल कमेंट ओन दियोल 12th question में जिन लोगों ने कोई भी DCL का formula contribution by EBT लिया रहेगा 12th question जो था न 12th question में अगर अपने DCL का formula contribution by EBT लिया रहेगा तो गलत है गलत है, क्यों गलत है? preference dividend कापी लोग बोल रहे हैं 12th एक बार बताओ 12th एक बार बताओ 12th में देखो बहुत सिंपल है यहां पर online वाले बोल रहे है 12th में अगर आपने DFL का formula EBIT by EBT लिया रहेगा तो गलत है DCL का formula अगर आपने contribution by EBT लिया रहेगा तो भी गलत है आपने formula यूज़ करना चाहिए contribution divided by EBIT minus interest minus PD upon 1 minus tax और DFL का formula वो EBIT upon EBIT minus interest minus PD upon 1 minus tax you cannot use normal formula when you have preference, shares, dividend तो 12th question के तक please be careful ठीके now comment on DOL हम लोग बुलेंगे DOL indicates operating risk dual indicates operating risk dual indicates operating risk risk therefore Aishwarya Limited is least risky company and Kareena Limited is most risky company most risky company ठीक है यहाँ पर note बोलेंगे note किसके बारे में note लिखने है आपने को note किसके बारे में लिखने का है Aishwarya Limited beta of Aishwarya Limited beta of Aishwarya Limited is abnormal is abnormal since beta निए sorry DOL DOL लिखने को DOL DOL of Aishwarya Limited is abnormal since DOL cannot be cannot be between 0 and 1 between 0 and 1 ठीक है? अब B part में इन्हों ने बोला है comment किसके बारे में करना है? DOL and beta के relationship के बारे में तो आप क्या observe कर रहे है? दोनों column आपके सामने last is what is your observation? जैसे जैसे DOL बढ़ रहा है beta value भी बढ़ रहा है तो ये there is a direct relationship between the two clearly indicating one logic to you guys and logic क्या है सुनो अच्छे से अगर आप ये चारो company के shares hold करते हो अब market fall हुआ तो तुम सबसे पहले किस company के shares को बेच होगे? कर रहे ना limited क्यू? ज्यादा risk रहेगा तो पहले उसको तुरंट बेचते तो automatically पहले तुरंट उसको बेचते तो उसका beta value सबसे ज़्यादा रहेगा ना Are you understanding it? तो आपको पता है कि अगर आईश्वर्य लिमिटेड least risk किये करना लिमिटेड ज़्यादा risk किये आपके पास चारो company के shares है तो आप सबसे पहले उस company को बेचोगे जिसकी risk ज़्यादा है market बढ़ने वाला है आप obviously उस shares को पहले खरीद लोगे जिसकी risk ज़्यादा है क्योंकि risk ज़्यादा return भी ज़्यादा ना आपको पता है market बढ़ने वाला है तो return आपको सबसे ज़्यादा चाहिए या moderate चाहिए या low चाहिए सबसे ज़्यादा चाहिए तो किस company को खरीद लोगे पहले return लिमिटेड इसका मतलब हर case में return लिमिटेड का market change होने के बाद value सबसे जल्दी change होगा मतलब ही उसका beta value ज़्यादा होना चाहिए समझा क्या लिखो dual and beta dual and beta both are indicators of risk dual कांसा risk बताता है operating risk beta कांसा risk बताता है market risk मतलब ही systematic dual and beta both are indicators of risk therefore there is a direct relationship there is a direct relationship between the two full stop there is a direct relationship between the two क्योंकि दोनों भी risk है दोनों भी indicator of risk है तो दोनों के बीच का relationship क्या है direct है are you clear सब को अच्छे से समझाए 12th question के तक कोई डाउट है क्या है यहाँ पर online वाले बोल रहे है 12th question कोई doubt है किसी को 12th question है बोलिए अभी भी मैं वेट करो आपके comment के लिए online वालो अगर 12th question में आपको doubt है तो यहाँ पर श्री क्या बोल रहे है 12th question के बारे में after class एक minute unmute कर रहे है बिल्कुल don't worry don't worry unmute कर देंगे आपको यहाँ से unmute कैसे होता है मुझे पता निए but मैं कर दूँगा don't worry ठीक है और क्या किसी को 12th question के बारे में doubt है क्या श्रीया बोल रहे हाँ doubt है sir बोल यह श्रीया आपको doubt क्या है आपको क्या doubt है आप पूश सकते हो और DFL तो match नहीं कर रहे है चलो एक क्याम करते है 12th question है यह इसी में हम लोगों के पस contribution 3 lakh आया है contribution 3 lakh आया था variable cost 2 lakh आया है sales up का file lakh आया सब दोनों formula से answer same आता है बट cross check नहीं हो रहा है कौन से दो formula से answer same आता है contribution divided by ebt वाला formula वो use करना allowed ही नहीं है वो use करना allowed ही नहीं है उससे answer अगर same आता होगा तो coincidence रहेगा it is just a coincidence की वो answer same आता है बट otherwise same नहीं आना चाहिए answer ठीक है sir live में हम भी बोल सकते sir आप से youtube से कैसे बोलोगे भाई आरना हो कुछ भी अब इसको unmute कैसे करते किसी को पता गया sir ने कभी किया गया मुझे नहीं लगता कि कर सकते बट फिर भी एक बात देख लेते कोई बात नहीं एक काम करो यहां से settings में से मुझे नहीं पता कि क्या है but anyways class के बाद आप मुझे पूस सकते हो मैं unmute करने का यह करूँगा पूरा कोशिश करूँगा और आप बात कर लेंगे मुझे ठीक है cross check होता है सब होता है कोई भी method से answer ऐसा नहीं होता है कि गलत आएगा और आप गलत formula यूज़ करोगे तो answer सही ला रही हो ऐसा आपको लग रहा है बट वो logic ही गलत है जब जब preference dividend रहेगा you are not allowed to use contribution by ebt for dcl and ebit by ebt for dfl okay now let us begin आगे बढ़ते है हमारे questionnaire के तरफ बढ़ रहे है आप सबको मैंने telegram पर यह मेरा book बेजा था starting से लेकर first and second chapter तक पूरा बेजा था ठीक है तो this is a wonderful wonderful book which we are going to complete along with the class and book का index आप देख सकते हो तो book के index में आपको देखेगा questionnaire का index अलग है और mcq का index भी अलग है और हम लोग दोनों भी आप से live classes के अंदर ही discuss करेंगे ठीक है चली first chapter जो है इसके सभी questions वही है जो हमने class में solve किये थे तो यह solve नहीं किया skip किया अभी के लिए तो चलेगा बाद में practice के लिए एक बार solve कर ले ना अभी तुरंट solve करके तो कोई sense ही नहीं मनता है ठीक है I mean to question number, chapter number two leverages सब लोग ध्यान देंगे अच्छा chapter number one के अंदर सिर्फ एक correction कर लो अगर वहां पर mistake रहेगा तो कौन सा था वो correction किसने बताया था मुझे fourth question में ये तो सही है न कहीं conclusion में कुछ गर बरता है हाँ ये ये वाला देखो question number five है question number five में बोला है since present value of future entity is one thousand we need to invest one thousand one hundred therefore offer should be rejected second part में since present value of future entity is sixteen hundred we need to invest one thousand one hundred the offer should be accepted कर दो इदर बस copy paste का एर रह रह हो ठीक है सर ये बुक का hard copy भी आयेगा न सर अब्विस्टी आयेगा क्यों टेंशन ले रहे हो पैसा बरहा है तुमने आयेगा तुमको don't worry at all ठीक है hard copy भी आयेगा meanwhile में soft copy भेजते रहूंगा अगर end तक नहीं आयेगा तो में soft copy पूरा भेजूँगा don't worry और hard copy भी आयेगा आपको मेरा बूलने का मतलब था आजाएगा तब सब्र रखो बस ठीक है चलिए अब आते हैं हम लोग leverages पर leverage का पहला question friends screen की तरफ देखना है mobile में नहीं देखना है आपको soft copy यह soft copy इतना बड़ा screen पर open किया है आपको mobile में नहीं देखना है आपको सिर्फ आपके notebook में अच्छे से solve करना था based on this तो पढ़ लो एक बार question number one company produces and says 10,000 shirts selling price per shirt is 500 variable cost is 200 fixed cost is 25 lakh rupees calculate the operating leverage बोला है निकाल आपने easy था selling price per unit into number of units sold will give you sales minus variable cost same logic variable cost per unit into number of units will give you variable cost तो आपका 500 into 10,000 50 lakhs 200 into 10,000 20 lakhs remaining amount 30 lakhs is contribution और उपर इनी बोला है fixed cost is 25 lakhs तो less करने से EBIT और formula है contribution divided by EBIT यह आगे आपका 6 times first part any doubt second part बोलता है if the sales are up by 10% compute the impact on EBIT obviously your EBIT will be up by 10 into 6 times that is 60% your EBIT will be up by 60% are you jepping सबको समझा क्या आसान है समझ रहे अच्छे से अब मुझे बताओ कि अगर यही same question में last में लिखा रहता था compute the new EBIT compute the new EBIT कैसे पर निकाल के बताओ 8 lakhs कैसे आगा 8 lakhs 5 lakh original EBIT plus 60% करोगे आप so be careful friends समझा कि नहीं अच्छा यही same question MCQ के लिए भी आ सकता है क्या MCQ के लिए आगा sir question if the sales are up by 10% and the dual is 6 times what is the impact on EBIT 60% 10 into 6 what will be the new EBIT भी पूछ सकते वो लोगी if original EBIT is 5 lakh तो obviously 5 lakh plus 60% will be new EBIT sir plus क्यों कर रहे because sales are up by 10% sales are down by 10% बोलते तो 5 lakh minus करता हा concept clear है क्या? logics clear है? question number 2 calculate the operating leverages for each of these 4 firms A, B, C, D for the falling price and cost data selling price per unit 20, 32, 50, 70 variable cost per unit diya है fixed operating cost भी diya हुआ है जो last company में 0 है तो उसका DOL 1 आएगा उसका DOL 1 आएगा जैसे निल देखा समझ जाना चाहिए आपको ठीक है? then what calculations you can draw with respect to the fixed cost and the degree of operating leverage results explain assume number of units sold is 5000 last line was very important तो फिर 5000 into selling price per unit कर दो sales आजाएगा 5000 into variable cost per unit कर दो variable cost आजाएगा minus कर लो contribution आजाएगा given fixed cost minus कर दो EBIT आजाएगा contribution due or by EBIT कर लो operating leverages आजाएगे अब आप बोलोगे operating leverage indicates risk higher the operating leverage higher the risk last company operating leverage is 1 that means that company is having no operating advantage of fixed cost that company is having no advantage of fixed cost of operation because the fixed cost is zero सम्जाएगा जिन लोगो थोड़ा भी confusion लगता है कि sir ये advantage कब होता है risk कब होता है थोड़ा समस्ता नहीं है अरे भाई advantage तब है जब तेरा sale बढ़ रहा है और उससे ज़्यादा तेरा profit बढ़ रहा है मतलब तेरा fixed cost से में है advantage है risk कब होता है sir फिर जब sales घटा है और तेरा fixed cost fixed है तो तेरा profit ज़्यादा घटा है वो risk है समझे की नहीं सो देरा two sides of leverage one is advantage दाद रिस्क sale बढ़ेगा, advantage मिलेगा sales घटेगा, risk मिलेगा sir DFL के अद तक क्या same रहेगा, क्या sir ऐसा नहीं रहाता DFL के अद तक DFL के अद तक you need to compare two things I told you, ROI and interest rates, return on investment and rate of interest, compare करना पड़ता है आपको तो ये भी देन है देखो, जैसे हमने discuss किया था वैसे 4 EBIT निकाला और contribution divided by EBIT किया 1st, 2nd, 3rd, 4 4 का answer आगया, last का answer one time आया है, जैसे हमने discuss किया था वैसे comment part में वो ही बोला हुआ है, जैसे हमने बात किया था, main comment part में ये जो last line है, इसमें interpretation of DOL of D करो इसको D 7 के जगा क्या करोगे, D is that 1% change in sorry, 7 ये वो sorry I am sorry D के बारे में इधर दिया है क्या yes, first line में दिया है in case of D, there is no magnified effect on EBIT due to changes in sales why there is no magnified effect because fixed cost is 0 because fixed cost is 0 last line में वो interpretation of DOL, 7 जो बोल रहे है, वो DOL of A बोल रहे है, उसका interpretation क्या है, every 1% change in sales, there will be 7% change in EBIT समझे की नहीं है, तो it indicates higher risk and higher return also जब सेल बड़ेगा तो return higher है sales घड़ेगा तो risk higher है question 3 प्याते third बुरता है the firm's detail R.A.S. under selling price per unit to 100 and sales का amount दिया है 24 lakhs, variable cost 50% है, तो बचा 50% आपका contribution है, which we usually call it as PV ratio then fixed cost is 10 lakhs, it has borrower funds rupees 10 lakhs at 10%, equity share capital of 10 lakhs, considered tax 50%, calculate the operating leverage, financial leverage, combined leverage, ROI and last में बलाए, if sales increased by 6 lakhs, what will be the new EBIT तो लोग, हैसी सब लोग, निकाले देंगे ना answer सबने, तो फिर यहां पर sales आपने पहले लिया, उसका 12 lakh variable cost है, बचा 12 lakh fixed आपका contribution है उस 12 lakh में से fixed cost लेश कर दो EBIT आपका 2 lakhs आपका निकाला क्या EBIT, उसमें से फिर आपने यह debt लिया 10 lakh का 10% से तो 1 lakh का interest है आप बचा हुआ 1 lakh आपका EBIT आता है 2 lakh minus 1 lakh, बचा हुआ 1 lakh will be EBIT किया क्या ओके, तो फिर आपने operating leverage निकाला contribution divided by EBIT 6 times answer आता क्या यहां तक पहुँच गे अपन लोग EBIT तक, ठीके, tax rate दिया है question में 50%, EBIT पर tax लगा दो, बचावा 50% will be EAT, तो यहां पर EAT तक आगया हम लोग, अब आपको EPS भी निकालने बोला था क्या नहीं EPS निकालने नहीं बोला था ठीके operating leverage निकल जाएगा फिर financial leverage will be contribution EBIT by EBIT EBIT by EBIT दोनो figures नीचे रेडी है first देख लो, 12 lakh 2 lakh करोगे तो 6 times आएगा यह 2 lakh 1 lakh करोगे तो 2 times आएगा, obviously combine will be 12, पूछा नहीं मगर कमएग, पूछा है 12 भी आजाएगा, answer आए क्या इनके, इनके answer बराबर है क्या इनके क्यों बोल रहे हैं सर्व आपकी नहीं, institute के answer में वैसी छापके दी आपको correction जो भी रहेंगे, साथ में करेंगे अगर उनका answer में mistake है तो correction मैं class में करवाऊंगा आपको समझें? now, they are saying return on investment भी निकालो, what is the formula return on investment? 2 formulas है, एक before tax, एक after tax okay, तो before tax use करते, generally 99% places पे जब तक वो लोग specifically आपको after tax नहीं बोलते हैं, हम दोन तरीके से answer निकाल सकते हैं, अगर मैं before tax निकाल हूँ, तो मेरा formula रहेगा EBIT divided by total investment total investment into 100 अब आप बोलो, मेरा total investment किता है? 20 lakhs क्यों? 10 lakhs plus 10 lakhs EBIT किता है? 2 lakhs, मेरा answer किता है 10% ये क्या है? before tax इसी को अगर after tax करना है तो ये 2 lakh को into 1 minus 0.5 करना पड़ेगा 20 lakhs वहीस ही रहेगा, into 100 करोगे तो answer अपने ऑफटर आपने डोनों से answer निकालना चाहिए अच्छा कुछ लोग मुझे बोल रहे हैं sir tax yield का impact क्या होगा उसमें EBIT into 1 minus tax कर रहे हैं डोंट वरी यह formula ratio analysis में आता है RY का उस वक्त मैं आपको और clearly बता दूँगा sir आज ही बता दो आपकी आउकात नहीं है फिलाल ऐसा समझ लो आपके level नहीं है वो समझ नहीं की थोड़ा ratio तक जाओगे चार chapter कतम होंगे आपके दिमाग में चीजी settle होंगी फिर वो बहतर समझेगा आप और चार chapter में आपको ये भी समझ जाएगा कि मैंने अभी जो sentence use किया कि maximum time before tax use होता है तो वो क्यू होता है ये चोथे chapter तक आपको समझ जाएगा पांचवा chapter हमारा ratio है उसमें आप थोड़े टककर के इंसान मनोगे जिससे discussion भी हो सकता है ठीक है आर वाई before tax after tax के लिए तो don't worry all your things will be build up whenever you will be capable of तो अभी के लिए समझ लो हर जगा before tax compulsory है अगर आप safer side पर जाना चाहते हो ऐसे type के questions में तो before tax भी निकालो after tax भी निकालो इन्होंने शायद before tax ही दिया है दिया है before tax यहां न before tax ही हो 10% हाई मतलब before tax ही है उन्होंने सिर्फ बोला नहीं है यहाँ बर ब्रैकेट में लिख दो before tax और इसी को RO आए after tax भी निकालो इदर 2 lakh into 1 minus 0.5 divided by 20 lakhs तो इसका अंसर आएगा 5% इसका अंसर आएगा 5% थोड़े थोड़े मैंने फिर भी यहाँ पर you know simplify करके answers दिये institute के answer तो और भी खराब तरीके से presented है आप यह questions जहाँ जहाँ देखोगे न module में या कहीं पर भी MTP, RTP, past examination उनके suggestive answer देखोगे तो आपको लगए कि थोड़ा sorted करके दिया है मैंने आपर lastly if sales increases by 6 lakhs new EBIT निकालना है don't you think आप directly income statement बनाना देना चाहिए percentage change से निकालना है कोई बात I always prefer income statement तो यहां पर अगर मैं sales score 6 lakhs से बढ़ा हो तो निया sale विल भी 30 lakhs 15 lakhs विल बेरियेबल कॉस्ट remaining 15 lakhs विल भी contribution fixed cost विल भी 10 lakhs EBIT विल भी 5 lakh इनने new EBIT तक ही पूछा था EBIT आ गया है समझा की नहीं तो मेरा solution इस तरीके से रहना चाहिए done any doubt friends are you comfortable अचा सर्फ percentage change से कैसे निकाल सकते हैं उन्होंने क्या पूछा आपको operating part पूछा कि financial पूछा कि combine पूछा कैसे समझा आपको operating sales और EBIT पस operating level ने जूस करके answer निकाल परसंटेज चेंज वाला सर उससे कैसे आएगा आपका 6 lakhs का change in EBIT compared to original EBIT of original sale of sorry 6 lakhs change in sale compared to original sale of 24 lakh percentage change निकालना पड़ेगा 25% आएगा और उससे आपका answer आजाएगा समझा कि नहीं 25% into 6 times कितना होता है 1.5 into होता है कि फिर बताओ क्या उससे answer dual कैसे बाते करते हो यह होने के बाद में dual आपका कितना है 6 times percentage change in EBIT divided by percentage change in sales all of you तो 6 is equal to percentage change in EBIT we don't know X रख दो उसको और यह 25% यह 25 कैसे आया सर sales का change is 6 lakhs original sale is 24 lakh into 100 25% आता है sale में change किता हुआ 25% क्यों सर क्योंकि if sales increases by 6 lakhs बुलान होने original sale किता था आपका 24 lakh increase किते से हुआ 6 lakh change divided by base into 100 gives you percentage change change divided by base into 100 gives you percentage change so percentage change is 25% solve this get your answer your EBIT comes to percentage change in EBIT comes to 1.5 good one 1.5 क्या है हो times तो आपका 1.5 times नही हो 1.5% है times है 150% होगा हो percentage की सबसे 150% होगा हो multiply करना पड़ेगा आपको उसको 1.5 मत बोलो सीधा 25 इंटू 6 करो 150% करो maths के दुश्मन हो और आपका EBIT किता था भी का 2 lakhs 2 lakhs को बढ़ाएंगे या कम करेंगे क्यों बढ़ा रहे हो sales बढ़ रहा है इसलिए तो सीधा सीधा 2 lakhs plus 150% is equal to 3 lakhs 5 lakh नहीं 3 lakh से बढ़ रहा हो 5 lakh समझागे सब लोग now next question will be fourth one from the following information extracted from the books of accounts of this company calculate the percentage change in EPS सर वोपर नहीं नहीं EPS तक निकाला है सर ये पर निकालना पड़ेगा कि हमको भी नहीं उन्हें सिर्फ निकाला है आपको निकालना है निकालो नहीं निकालना है मत निकालो उन्हें पूछा रहता तो निकालते next part उनने बढ़ा है calculate percentage change in EPS if sales increases by 10% and the operating cost is 1,57,500 EBIT is 31,50,000 EBIT is 14,00,000 my dear friends first tell me one thing question कौन से लवरेश पर बेज़े DCL से रिलेटे है वो question किस से रिलेटे है DCL से कैसे percentage change in sales and they are telling you EPS का percentage change sales तुमारा first point होता है EPS तुमारा last point होता है कौन सा लिवरेज combine leverage generally ऐसा पहले समझना होता है कि combine leverage के तरफ जा रहा है no doubt आप दूसरे leverage के थूँ भी जा सकते हो but ये prima face या कैसा दिख रहा है combine leverage यूज करके answer आने वाला दिख रहा है now they are saying you calculate percentage change in EPS if sales increases by 10% तो मुझे बताओ क्या करोगे आप DCL तक पहुचने की कोशिश करो DCL तक पहुचने की कोशिश करो आपके पास EBIT और EBIT दोन दिया हुए इससे क्या मिलेगा D FL मिलेगा 31.5 lakh divided by 14 lakh किता आएगा 2.25 times आगया क्या ओके पास fixed cost दिया हुआ है reverse जाओ reverse जाओ contribution निकलेगा contribution is equal to fixed cost plus EBIT तो it is 157,500 plus 31.5 lakh 33,7,500 तो एक काम करते है 33,7,500 ठीक है यह contribution आगया अब इससे क्या मिलेगा आपको dual dual मिल सकता है dual is contribution divided by divided by EBIT EBIT किता है 31,50,000 है 1.05 1.05 1.05 1.05 1.05 दबर दस, दबर दस तो फिर DCL के से आएगा Now 그러면 DCL के से आएगा DOL that is 1.05 0.05 1.05 0.05 0.05 3 6 2 5 times all of you with me yes अब सिदा सिदा इसको यूस करो sales into this gives you percentage change in EPS sales किता परसंट से बड़ा 10% into 2.3625 करो आपके बास smart हो चे आपके बास smart हो चे गया smart watch हो है न है की नहीं smart watch है या क्या सादा watch हो smart watch है मेरे पास भी है बुद भारी है कि तू यहां समझा रहो यहां ध्यान देना क्या ऐसी चलना चाहिए smart watch पे क्या कर रहे हो scroll तूम कुछ प्रॉब्लम है कुछ ऐसे बीमारी है हाथ हिलते है ऐसे कुछ ऐसा बन करता क्या किसी पीसे हाथ गुबाना चाहिए ऐसे थोड़ी थोड़ी देर बाद क्या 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 कर रहे हो पर तूम दो दिन से क्या कर रहे हो क्या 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 चाहिए वर्किंग्स चाहिए तब तक अगर तुम को रखा है तुम बाज वाले से बौरो करो बट पार्टिसिपेट करो यार दो मिट्स देख रहो स्मार्ट वाच में आप देख रहो देख रहो तो तो फाइनली परसंटेज चेंज इन एप्यस विल भी 10 into 2.3625 comes to 23.65 परसंट नीचे करेक्टे के इन का आंसर यह निकाला इनने यह निकाला और यह निकाला बिल्कुल सही यह flow of answer अच्छा एक ही कोशिन के अलग तरीके भी हो सकते है आपका अगर तरीका थोड़ा अलग रहेगा तो भी आपका अंसर सही आता है nothing to worry sir institute का model answer में अलग रहेगा ऐसा कुछ नहीं रहता है जितने पॉसिबल आंसर यह थे सब उनके checking के वक्त दिये जाते है उनको आपको जो suggested answer institute देता है वो model answer नहीं होता है remember this logic fifth question question no.5 says consider the following information of this company production level contribution per unit operating leverage combined leverage tax rate compute the earning after tax mike काम परे mike के दर है mike huh oh the last bench पर पास के solve क्यों solve क्यों बोलोगे solve क्यों न बोलोगे न मेरे साथ answer solve नहीं क्यों आप बोलोगे okay very good question no.5 says production level contribution दोनों leverage the operating और combined tax rate भी दिया है earning after tax निकालना है flow of answer चाहिए मुझे numbers नहीं बोलेंगे तो भी चलेगा sir पहले DCL निकाला DOL into DFL के formulae से DCL दिया हुय है DFL निकाला न सर DFL निकाला DFL is equal to 24 divided by 6 DFL equal to 4 then DOL का formula use किया contribution divided by EBIT contribution divided by EBIT उसे EBIT निकाला 62,500 ते ले पास contribution है क्या हाँ sir 150 into 2500 contribution ready है DFL नहीं है अगर DFL दिया है और EBIT is equal to 62,500 very good इससे EBIT आ गया फिर क्या किया तुमने फिर उससे DFL निकाला DFL दिया है DFL का formula use किया उससे EBIT निकाला very good तो आपने 4 is equal to 62,500 62,500 का EBIT divided by EBIT divided by EBIT और उससे EBIT निकाला 15,625 15,000 625 सही है क्या answer बिल्कुल सही है आगे बलो आप EBIT तक पहुँछे हाँ उससे less किया 30% tax tax rate 30% दिया है हाँ तो less करकर E80 आगे क्याल सीलो 15,625 minus 30% 10,938 सब को समझा मुश्किल है समझ में आ रहा है very good direct DCL का formula से भी answer आ जाएगा बिल्कुल सही है जबरदस भाई एक number जा रहे हूं 6th question 6th question 6th question बुलिये from the following information prepare income statement of A and B margin of safety दिया है interest दिया है profit volume ratio दिया है financial leverage है और tax rate है सब पहले EBIT fine करेंगे किस से DFL equals to EBIT by EBIT minus interest DFL is equal to EBIT upon EBIT minus interest तो 4 equals to X by X minus 3000 very good DFL equals to 4000 question number 2 or 3 में वैसी यहां पर भी आएगा आपने क्या निका लिया से EBIT निकल गया आगे sir उसके बाद contribution fine करेंगे पर उसके लिए DOL लगेगा and we know that DOL equals to 1 by MOS very good DOL is equal to 1 by MOS so DOL equals to 5 and 4 DOL आ जागा 5 & 4 फिर contribution fine करेंगे 5 & 4 कैसे है 1 divided by 0.2 and 1 divided by 0.25 सब लोग पहली बार MOS का use करके आपने DOL निकाला है पहली बार सबको समझा न आगे DOL आने के बाद उसके बाद contribution fine करेंगे contribution कैसे find होगा DOL equals to contribution by EBIT contribution by EBIT उपर EBIT को tick किया था अपने EBIT आ चुका था अपना EBIT आ चुका है DOL आ चुका है क्या मिलेगा contribution very good contribution equals to 20,000 & 8,000 20 & 8,000 then we get fixed cost 20 & 8,000 आता है 20 & 8,000 आता है 20 & 12 दिख रहा है 20 & 12 दिख रहा है second वाली कंपनी का DOL किता है आपका 1 by 0.25 करोगे तो किता आएगा 4 times आएगा 4 times आने के बाद EBIT आपका किता आया था 2nd कंपनी का EBIT 3000 3000 आया था तो फिर 4 is equal to contribution divided by 3000 होगा ना 12,000 किता आएगा contribution 12,000 आएगा समझा बटा तो ये contribution आगा 12,000 अब contribution तक पहुचे आप then we can find fixed cost because we have contribution and EBIT so why you require fixed cost okay balancing statement but how to get sales मुझे से पिता बता था PV ratio very good PV ratio say आपके पास contribution ready है आपके पास PV ratio ready है contribution divided by PV ratio gives you sale because PV ratio is nothing but contribution as a percentage of sales सब लोग मेरे साथ समझ पा रहे है आपका क्या निकल जाएगा sales निकल जाएगा जहाँ पर भी आप जो भी बचा वो balancing figure आने वाला है समझे की नहीं बोली answer मैं चोरे आपने सोचा तक अगर पर ऐसी solve किया था यहाँ पर मैं बहुत प्राउडली बोलना चाहता हूँ कि सब यहाँ पर online वाले भी एकदम alert रहेकर answer करे श्रया तुम तो बहुत अच्छा answer कर रहे बटा सब लोग वगरा सब बता रहे हो I insist जितने भी लोग online है सब लोग ऐसे answer करोगे तो ही आपका confidence भी बढ़ेगा आप rhythm में भी रहोगे everyday live streaming में ही attend करोगे which I feel you should do that interaction अलग level का होता है ठीक है तो definitely online वालों में से भी rankers आने वाले है में से भी बोला मैंने online वालों में से भी आएंगे yes तो चलिए यह था आपका 6th question 7th question पर आएंगे 7th question कौन ट्राइ करना चाहेगा जल्दी जल्दी solve किया रहेगा तो बोलो हाथ उपर करो confidently 7th में थोड़ा problem आ रहा है solution में पहले माई किदर पास करो अपन ट्राइ करेंगे कौन सा problem आ रहा है देखते हैं question 7th says this company has the following balance sheet and income statement balance sheet में क्या देखना होता है तो आपको यह number of shares दिख रहे है date दिख रहा है rate of interest दिख रहा है interest का amount मिल सकता है बाकी कुछ खास नहीं है और total assets दिख गये किते के है ठीक है और sales operating expenses including 60,000 का depreciation बोला हुनने 60,000 का उसमें depreciation included है तो without depreciation 60,000 ठीक है and फिर EBIT मिल आपको फिर उसमें से अच्छा अच्छा यह नहीं आप थोड़ा confused होगे इसमें कुछ नहीं है आपका interest 60,000 है actually interest किता है 60,000 है correction कर लो पहले मुझे करने दो फिर आप करना ठीक है तो interest 60,000 है इदर यह आजाएगा EBT कितना 160,000 यह आजाएगा taxes 56,000 यह आएगा net income correction कर लो सब लो please make the correction जिनको hard copy मिलिये जिनको hard copy नहीं मिलिये ठीक है यह एक सथ ले लोगे दोनो क्योंकि यह तो हो ही गया वैसली soft copy में रहेगा थोड़ा convenience रहेगा administrative wise ठीक है दो-चार दिन में आ जाएगा chart book don't worry ठीक है मैं उनको बोल देता हू chart book के साथ देने के लिए ठीक है यह soft copy आपके पास रहेगा don't worry at all yes printing mistake था तो यह एक यह दिक्कत था ठीक है मुझे answer बताओ यहाँ पर question पूछ रहेगे लोग determine the degree of operating financial and combined leverage as the current level of sales if all the operating expenses other than depreciation are variable तो common sense रहे depreciation का भी variable होई नहीं सकता मुझे बूट अगर यह sentence नहीं दिया रहता था तो आप क्या करते है क्या करते दोस्त आप वह sentence नहीं दिया रहता था तो क्या करते थे आप फिर भी वही करते थे फिर भी वही करते थे आप क्यू depreciation is a fixed cost it is periodic cost समझे की नहीं तो वह आपको उसमें include करके दे रहे अगर आप एक और hint देखोगे तो उसके तुरन बाद आपको EBIT मिला question में देखो न आप छोटे-छोटे hints से बहुत कुछ समझता है दिख रहा है कि इधर EBIT अगर इधर EBIT लिख रहे है लोग इसका मतलब ही depreciation तुमारा fixed cost है जे पा तो better not to write like this हम कैसे लिखेंगे फिर sales minus variable cost 60,000 remaining amount contribution minus fixed cost that is depreciation 60,000 फिर EBIT का number same आएगा इसी किया सबने तो यह first part का तो answer आजाएगा सब कुछ readymate दिया हुआ है सिर्फ contribution पहले अलग से करना पड़ेगा तो मुझे इधर ही बता दो क्या किया आपने विटा 3.4 lakhs में से आपने 6 lakhs less कर दिया 2.8 8 lakhs sales है है variable cost है contribution है इसमें से minus किया 60,000 का depreciation मतलब fixed cost तो बचा हुआ 2.2 lakh का EBIT आगी का answer तो ready है उनका आगी का answer तो ready है उनका सब लोग समझेगी नहीं तो बोलिए आपका first leverage operating कैसे आएगा contribution 2.8 lakhs divided by EBIT 2.2 करो 1.27 आया हा second case में आपका EBIT 2.2 divided by EBT 1.6 1.375 1.375 38 बोल दिया इनोने ठीक है दोनों को multiply कर लो combine आ जाएगा किता 1.75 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 क्या होगा? 20% से increase होगा या 20% से decrease होगा तो यह लोग आपको पूछे EPS निकालो कितने statement बनेंगे आपके? दो. दो statement मनेंगे increase decrease वाला. बट original एक statement ready ही आपके बस. तो तीन statement भी बोल सकते आप. अच्छा sales का एक और पार्ट जैसे कि आप सब को बता है आप क्या करो? variable cost as a percentage of sale निकालो. क्या जिसी लो सब लोग? 60,000 divided by 3,40,000 into 100 करो. 17 point PIX4 something आ रहा है. यह variable cost as a percentage of sale है. वो increased sale और decreased sale पे लगा दो. या फिर आप एक और काम कर सकते हो. 60,000 variable cost को 20% से बढ़ा दो 20% से कम कर. समझे कि नहीं? दोनों भी एक ही है. अंसर दोनों से एक ही आता है. मेरे ख्याल से second वाले case में अंसर चल दिया आता है. variable cost को 20% से बढ़ाया. variable cost को 20% से घटाया. Are you understanding my point? Good. So, with this can you easily calculate your EPS? All of you? Yes. तो यहाँ पे हम लोग increase in sale, decrease in sale लिये. अब आप देखो, आपका 60,000 का plus 20% करोगे तो 7,20 आएगा और minus 20% करोगे तो 48 आएगा. मगर fix cost आपका उतर ही रहता है. 60,000 60,000 correct? फिर आप नीचे solve करोगे interest को भी उतर है रखोगे. 60,000 60,000 taxes obviously rate दिया था क्या उपर? क्या करोगे फिर? tax को भी fix रख दो, चलेगा क्या? नहीं भाई common sense is supreme tax को तुम्हे rate निकालना पड़ेगा. कैसे निकालते सर? 56,000 as a percentage of 1,60,000 कित आता है? 35% so obviously this percent you need to apply नीचे. इधर क्या लिखोगे आप taxes at the rate? 35% समझा क्या सबको? All of you hard जा रहा है क्या? mounsar जा रहा है क्या? very good now आपका number of shares कैसे आएंगे? 8 lakhs divided by 10 each 80,000 तो फिर या गया 80,000 80,000 या गया EPS समझ में आगया? आगय बड़े 8th question पर आते 8th question says the company had the balance sheet as on 31st of March 2023 balance sheet देख लो equity shares ready-made दिये 50 lakh equity shares ready-made दिये 50 lakh debentures 10 crore है उस पर 15% है तो 1.5 crore क्या आगया? interest आगया? assets normal assets दिये ठीक है? now additional information में आपके पास fix cost per annum excluding interest बोला है can we say इसका मतलब यह fix cost जो यह सिर्फ operation का fix cost है? operation का fix cost ही समझा? फिर variable cost variable operating cost ratio दिया है जो ratio अपन निकाल रहे थे ने बार-बार वो रिदिमेंट दिया है तो अगर यह ratio दिया है तो बचावा 35% क्या है? 35% becomes PV ratio my dear friends conceptual clarity समझ रही है आपको? फिर उसके बाद assets turnover ratio is 2.5 times भाई assets turnover ratio says divided by total assets यह आपका 2.5 times है तो आप बताओ कि आपके बाद total assets ready है 20 lakhs 20 crores sorry into 2.5 कर दो आपका sale आजाएगी sales is equal to 2.5 into 20 is equal to 50 crores all of you and आपको नीचे income tax rate दिया है 30% EPS निकालने बोला operating financial combined leverage निकालने बोला बोलो कैसे आएगा? पहले income statement बना दो sales ready कर दिया आपने variable cost apply करो 65% बचावा contribution minus करो fix cost 4 lakh बचावा EBIT पहला leverage आगया operating contribution divided by EBIT everyone with me? तुमारा भी ध्यान है? then EBIT में से minus करोगे interest as I told you 1.5 crore का interest आएगा बराबर तो minus कर दो मिलेगा EBT दूसरा leverage आजाएगा financial because EBIT by EBIT समझे? और तीसरा तो दोनों को multiply करके आजाएगा और आप कहां तक पहुचे थे? EBIT तक पहुचे थे उसके बाद tax pay कर दो EAT आजाएगा divided by number of shares कर लो EPS आजाएगा all of you देखो 50 crore निकाला income statement बनाया EPS निकाला तीनों leverages income statement से बन गए सबके answer match हुए इनके answer में कोई mistake तो नहीं है पक्का 9th question A very wonderful question LDR Long distance relationship नहीं होता लाज जे रिविजन इसको टच में रखना है Long distance relationship सोच लो जो सोच नहीं सोच लो टच में रखो भाई ठीक है और बिलकुल भी exam के पहले जाने के पहले ये देख के ही जाना है क्योंकि ये थोड़े हट कर question होते कितने लोगों ने इसको solve किया correct भी आया थोड़ा चेक करना पड़ा Okay Falling information is related to YZ Seventh question नहीं solve किया सर मैंने Okay no problem Edy solve नहीं किया बढ़ तू solve किया कर ठीक है Now The following information is related to this company Equity shares 50 lakh रुपया बोला है और 10 इच बोला है क्या मिल गया Number of shares मैंने जान बचके मैं ये पढ़ते हूँ आपको बता रहू हुता कि आपको समझे exam में कि क्या क्या interpretation कैसे किया जाता है Then bonds देख लो इतने रुपीज के bond है 12% से interest मिलेगा इस पर का Then sales दिया है Fixed cost excluding interest दिया है वापस से ये fixed cost बन गया Operating का fixed cost Financial leverage दे रखा है आपको PV ratio दे रखा है Income tax का rate दे रखा है Calculate operating leverage Combined leverage EPS Show calculations up to 2 decimal points Please focus ये question में आपको जहां पर Financial leverage दे रखा रहता है और इस तरीके से Interest दे रखा रहता है ध्यान से सुन मेने क्या बुला 2 चीज़ी दे रखिये Financial leverage दे रखिये और interest दे रखा है But interest आपको Balance sheet के जैसे दिया था जैसे पिछले case में Balance sheet दी थी ये दे कोई balance sheet दी है ये interest दिया है I am sure कि यही interest है बस इसके अलवा और कोई interest नहीं है क्योंकि balance sheet मेरे सामने है But Are you sure कि इसके अलवा और कोई interest नहीं है समझा के मैंने क्या बुला Are you getting the hint जब आपको balance sheet दी रखिये थी है तो उस interest के अलवा और कोई interest हो ही नहीं सकता But जब इस तरीके का random information है तो don't rely on the case की इतना ही interest है इसके अलवा भी interest हो सकता है क्योंकि इन्होंने financial leverage दिया है तो financial leverage जब ऐसे दिया रहता है balance sheet जब नहीं दी रहती है और इस तरीके से कोई interest का information होता है तो don't think कि आप financial leverage is EBIT by EBIT तो आप बस ये interest list कर दोगे EBIT में से और EBIT निकालोगे और आगे बढ़ जाओगे मतलब या आपके पास EBIT आगया financial leverage ready है तो EBIT निकल जाएगा किसने बोला कि वो interest एक मात्र interest है company ने और भी तो loan लिया रहेगा सर वो लिया रहता था तो सर देया रहता था यहाँ पर क्यों भाई किसने बोला कि ये balance sheet है ये random information है तो दो questions आपने लगातार solve किये मैं दोनों को compare करकर बता रहो exam में क्या करना है are you clear? exam में अगर आपको balance sheet दी है can you rely on the interest? 100% but exam में balance sheet नहीं दी है random information दी है will you 100% rely? no, you will cross check हो सकता है कि जो दिया है वो ही एक interest है but हो सकता है कि नहीं भी हो cross check करना चाहिए sir cross check कैसे करे मैं बता ता आपको don't worry ठीक है? now PV ratio दिया है income tax दिया you are required to calculate the operating leverage combined leverage EPS बोलो शुरबात जिसने भी solve किया रहेगा आप बलोगे mic काहँ पर pass कर दो yes, बो sir, सबसे पहले मैंने PV ratio के फॉर्मूले से contribution divided by sales sales किया उससे contribution निकाला sales into PV ratio किया PV ratio into sales किया 84,00,000 84,00,000 into 27.55% करो 84,00,000 23,00,000 14,200 23,00,000 14,200 एक काम करना उनने clearly बोला show calculation 2 decimal 23.14 14 yes lakhs then contribution minus fixed cost करके मैंने EBIT निकाला very good तो ते रख ये sales से ये contribution आया fixed cost less करकर EBIT निकाला तोने yes fixed cost question में दिया था 6.96 6.96 correct 24.9 24 23.14 में से minus करो 6.96 16.18 16.18 का EBIT आया EBIT आया तो EBIT 16.18 आगया 18 आगय ये राट से DOL का formula लागा कर EBIT ड़ा का contribution divided by EBIT कीया DOL का तो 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 दोल दूणडा हाँ पहले DOL find out किया contribution divided by EBIT EBIT इससे तुमें क्या DOL 1.43 times very good then 1.43 times 4.3 सबका correct आया क्या या जो भी निकाला नहीं रहेगा तो अभी कैसी पे निकालो ना contribution आपके screen पर रहेगा 23.14 और वो बोड रहा है कि EBIT किता है था 16.18 इसी में से minus करेंगे fixed cost 6.96 lakhs therefore EBIT 16.18 lakhs तो अब दोनों को divide कर लेंगे contribution by this तो 1.43 आ गया यस बाखी आगे क्या किया यह निकाला जो कि DOL और DFL question में दिया है दोनों का multiplication करके 2.1307 times जरुद क्यों थी उसकी अच्छा पूचाता उनने पूचाता तो 1.43 और जो leverage question में दिया था 1.49 दोनों को multiply किया किता आता है 2.1307 times 2.13 times आगया यहां तक का answer सबका आया यहां यहां वेरी गुड आगया देन सर मैंने DFL का formula यूज करके EBIT डिवाइड बाइ EBT डोनों EBT निकाला जो question में DFL दिया था 1.49 times सुना भी अच्छे से सुना अच्छे से यह accident point है यह correct निकाला इसने मगर तुम्हारे धिमाग में आ सकता है कि सर 16.18 EBIT है सर उपर interest है सर 37 lakh per 12% माइनस कर दो सर क्या मिलेगा EBT normally कोई भी यही सोचता है but यह answer नहीं आएगा क्योंकि balance sheet दी नहीं थी random information था तो क्या करना चाहिए था फिर DFL के formula से DFL ready है EBIT ready है EBIT निकाल कर EBIT और EBIT का balancing का ज़र interest आएगा जो इस interest से ज्यादा रहेगा that extra interest is nothing but other interest सर other interest क्या रहेगा कोई और loan का interest समझे accident point समझा गलत answer कैसे निकल सकता है मैंने वो भी बताया correct कैसे निकालना चाहिए और इधर ही क्यों ऐसा कर रहे है वो भी बताया मैंने previous ऐसा कोई question था क्या जिसमें हमने EBIT ready था interest के ऐसे information से EBIT निकाला था ऐसा हमने पहले किया है क्या सोच के बोलो EBIT आ चुका था interest का ऐसा information यूज किया और EBIT निकाला yes ऐसा मैंने किया है मगर उस questions में मुझे DFL दिया नहीं था DFL पूछा था समझे की नहीं या मुझे उस question में balance sheet दी रहेगी समझे क्या जहां leverage दिया है financial वाला और जहां पर ऐसा random information दिया है मगर balance sheet नहीं दी है वहां पर don't do EBIT minus interest is equal to EBIT don't do follow this what he is doing क्या करना पड़ेगा sir फिर DFL का फॉर्मान लगा कर EFL is equal to EBIT divided by EBIT क्या ready है तेरे पास DFL ready है और EBIT ready है DFL और EBIT क्या मिल जाएगा EBIT मिल जाएगा EBIT कित्ता आएगा EBIT 10.86 10.86 आएगा पहले वाला EBIT कित्ता था 16.18 था कैल सी लोग 10.86 minus 16.18 करो 5.32 क्या यह आपका interest है total interest है समझे अब जरा bond पर का interest निकालो 37 lakh पर 12% 4.44 तो इसमें से 4.44 minus करो 0.880 यह other interest आगया यह total interest था जेपा क्या है पूरा methodology समझा क्या है सर कन्फूज हो रहा है सर ऐसा कुछ लग रहा है क्या आपको बहुत क्लिरली समझा है मैंने जब आपको financial leverage दिया रहता है random information दिया रहता है don't do EBIT minus interest is equal to EBIT जब आपको balance sheet दिया रहता है 20 करो आप EBIT minus interest is equal to EBIT ठीक है तो अब क्या क्या बटा आगया आपने आपका पास EBIT भी आगया है यह tax rate दिया था EAT आगया EAT आगया EAT divided by number of shares number of shares 5 lakh लिए 5 lakh लिए EPS is equal to rupees 1.30 बड़ा बड़िया एक number now that is your answer ठीक है पुरा का पुरा answer ready 1.3 तक जरूर सॉल्प करना इस questions को next 10th one 10th one 10th one 10th one बोलिये किस ने सल्फ किया तुमने किया very good पास करो तुम्हारे पीछे किया डरो मत तुम्हारे पीछे आले निकिया येस तुम्हारे पीछे किया येस तुम्हारे ये तो 10th question बोलता है foreign information is available for this company PV रेशो दिया है और प्रेटिंग लिवरेज दिया हुआ है financial leverage भी दिया हुआ है loan का amount है post tax interest rate बोला है post tax interest rate क्या होता है भाई tax shield के बाद tax rate दिया है market price per share दिया है price earning ratio दिया है price earning ratio क्या होता है price earning ratio को बोलते है P.E. ratio क्या बोलते बोलो P.E. ratio जिसका formula जैसा नाम वैसा formula है P.E. ratio price earning ratio M.P.S. divided by E.P.S. M.P.S. क्या होता है market price per share E.P.S. क्या होता है earning per share तो इसका formula बनेगा price divided by earning मतलब M.P.S. by E.P.S. all of you please write दियर पहले ठीक है you are required to prepare the profit and loss account and find out the number of equity shares ये भी आप अलग question इसलिए LDR mark कर सकते हो first go में पढ़ते साथी click नहीं होता है करना क्या है बोलिए आपने कैसे किया sir first of all वो जो post tax interest rate दिया है इसको pre interest tax rate करेंगे डिवाइड करके one minus क्यों अगर क्योंकि आपने को before tax deductible है मतलब interest tax deductible है preference dividend जो है non tax deductible है तो आपने को tax deduct करके दिया है इसका मतलब pre tax चाहिए तो जो भी दिया है इसको one minus tax rate करेंगे तो अपने को pre tax interest rate आएगा यह one minus tax करके दिया है तुझे उल्टा करना पड़ेगा इसको divided by one minus t करना पड़ेगा तुझे before tax निकालना पड़ेगा before tax क्यों निकाल रहा है वो वह भी समझिये जो rates आपको आज तक दिये थे interest के वो कौन से थे pre tax थे sir कहीं पर भी दिया नहीं था क्या था sir और वो obviously normal rate दिये रहते है आपको यह rate क्या है post tax है यह कैसे आता है पहले समझो this is nothing but i into one minus t करने से answer आपका 5.6% आया समझा कि नहीं तो मुझे अभी क्या निकालना है मुझे normal i निकालना है मेरा tax का rate किता है बोलो यह है आपका i into one minus zero point three is equal to five point six can you tell me therefore i is equal to kya करूं interest rate is equal to five point six divided by one minus zero point three it comes to eight percent eight percent क्या है sir normal rate बेटा eight percent क्या है normal rate आया क्या समझ में तो pre tax को बना दिया normal rate मतलब sorry post tax को बना दिया pre tax मतलब normal rate अब क्या किया तुमने sir loan loan क्या amount दिये तो लोन की amount कहा है one like twenty five thousand तो फिर loan amount पे आपने interest निकाला eight percent लगा है yes कित्ता मिला ten thousand ten thousand ये क्या आया interest का amount आया very good sir dfl question में गिवन है तो ebit divided by ebit minus interest का formula यूद करके dfl is 1.5 is equal to ebit divided by ebit minus 10 thousand interest therefore ebit कित्ता आया बटा 30 thousand three zero 30 thousand आता है चेक करो very good ebit आगया अब sir dol का formula भी यूद करके contribution निकाना dl is equal to contribution divided by ebit ebit मतलब 30 thousand therefore contribution is equal to 60 thousand answer करते का answer समझ रहे क्या yes to contribution तक भी आगया sir उसके बाद में number of equity sir पूचाई इसके लिए मैंने statement बनाया पुरा और उससे मैंने ये जब formula आपने बता है का market value divided by earning purchase is equal to number of shares आपने को मिलते और निकाना very good और वैसे पी रेशो पी वी रेशो भी दिया था तो sales भी निकल गया आपका आप contribution तक पहुच चुके थे sales कैसे आएगा 60 thousand का contribution divided by PV रेशो 30 percent sales कित आता है 2 lakhs income statement बनाओ sales contribution variable cost balancing figure fixed cost balancing figure because EBIT 30 thousand दिया है interest less करो 10 thousand का EBT आएगा EBT पर 30 percent tax लगा दो EAT आजाएगा all of you with me preferences नहीं है उसी EAT को बुला लो NI NI को divided by number of shares करके EPS आएगा बट number of shares कैसे आएगे number of shares कैसे आएगे आप बोले अभी अभी market value की जो price दिये market value per share divided by the price और निंग्रेश ध्यान से सुना अभी ये point दो excellent point थे एक वो pre-tax, post-tax interest और दूसरा ये वाला PE ratio actually आपके सिलबस में ratio analysis में आता है अगले chapter में भी आएगा बट इधर भी आ गया Sir ऐसे कैसे कहीं पर भी आ सकता है आरे वो normal ratios है तो PE ratio नाम जैसा वैसा formula P stands for price so MPS market price per share E stands for earning therefore EPS तो formula क्या बना MPS by EPS तो MPS by EPS किता है 10 times किता है 10 times है तो आप बोलो अगर ये 10 है और ये 140 का market price per share है तो तुझे EPS मिल जाएगा क्या किता आएगा EPS 14 14 आएगा all of you और तुभारे पास net income ready है न income statement में तुम कहां तक पहुचे EAT net income net income is earning available to all shareholder and this is per share earning कुछ समझा की नहीं earning available total earning है और ये per share earning है तो total earning को डिवर बैपर share करने से number of shares मिलेंगे because EPS का formula क्या है EPS is equal to NI divided by number of shares तुझे EPS पता है 14 है तुझे total earning पता है बस तुझे number of shares निकालने है number of shares किते है आपके 1000 shares 1000 number of shares 1000 है समझे की नहीं बहुत बढ़ी आफ़ बहुत अच्छा ट्राइ कर रहे हो भाई साब ऐसे ही करना चाहिए जबरदस्थ तरीके से solve किया भाई 11th question पर आते है अलग question चार plan वाला question किसने solve किया यह देख के किया देख के छोड़ दिया किसी ने solve नहीं किया आदा अदूरा किया तुमने किया पूरा solve किया वेरी गूड माइक पास करो बोली इस कंपनी करेंट्ली था एक्विटी शेर कैपितल और रूपीज वन करोर थर्टी लैक्स चंसिस्टिंग थर्टी लैक्टी शेर नंबर अफ शेर डिमेट गिवन तो यू सर आंसर थो और डिफरेंट है कोई बात नि, कोई बात नि, डिफरेंट रह तो और अच्छा है अपन चेक करेंगे, ठीक है? दे कंपनी इस गोई थूर अमेजर एक्सपांशन रिक्वारिंग तो रेज फंट्स तु दे टून ओफ 78 लैक्स कंपनी को ये अडिशनल पैसा चाहिए, समझा क्या? तु फैनेंस दे एक्सपंशन, दे मैनेजमेंट अस दे पॉलिंग प्लान पर्स्ट प्लान है कि पूरा का पूरा एक्विटी शेर से इसू कर लो 7,80,000 शेर हर एक शेर कित्ते में बेचोगे? 10 इच दूसरा प्लान है, 5,20,000 इक्विटी शेर से बेचो 10 इस से इस से तो 52 लैक्स आएगा बैलन्स कित्ता बचेगा? 78 लैक्स माइनस 52 लैक्स 26 लैक्स, लॉंग टर्म बोरेंग कर लो 12 परसंट से 26 लैक्स पर 12 परसंट लगा होगे तो इंटरस्ट आ जाएगा 3 लैक्स, 12,000 इंटरस्ट पिर थर्ड प्लान बोलता है 3 लैक्स, 90,000 इक्विटी शेर इशू करो 10 इच के तो इस से तो फिर 39 लैक्स आजाएगा, जैसे इधर 52 आया था तो फिर आगे क्या बोले है उनने and 39,009 परसंट डिवेंच्छ उफ 100 इच, तो यहाँ पर भी 39 लैक्स के शेर तुमने डिवेंच्छ इशू किये तो इंटरस्ट किता आएगा, 39 लैक्स पर 9 परसंट 3 लैक 51,000 का क्या आएगा, इंटरस्ट इस प्लान का इंटरस्ट हो 4 फ्लान issue 3,90,000 equity shares of 10 each, मतलब अपस से 39,00,000 balance मतलब अपस 39,00,000 होता है न, 78 में से 39 गया तो balance will be 39 through 6%, preference dividend, तो preference dividend will be 39,00,000 into 6% 2,00,000 34,00, अख preference dividend under fourth plan EBIT of the company is expected to be 52 lakh per annum EBIT consider corporate tax as 40% you are required to calculate the EPS under each of the plan and ascertain the financial leverage in each plan and comment बोली बिटा आपने क्या किया जैसे हमने बोला वैसे नहीं क्या क्या interest preference दिटेंट नुव इशू था ना उसके साथ निकाल दी EPS नुबर एक विटी शेर में नुव इशू के साथ नुबिसली वो करना ही था तुमको तुम तुम तुमारा जो भी है ठीक है सबके माइन में अंसर चलना चाहिए सीरियल नुबर पर्टिकुलर चार प्लान रडी वा फर्मेट ओके फॉर्स थिंग वाट शी सेंग एक्स्पेक्टेड एक्स्पेक्टेड एक्स्पांशन के बाद है ठीक है फिर क्या करोगे आप फिर एंट्रेस्स पूसाइब टेक्संर में ने यहांगेगा स्पूर्स थिय्मेट में और थे असंपर अपने एंट्रस निकल आसें है तो एक मिंच्पांशन, यह दिखो चाहरो का ebit है फॉर्श्ण निचे इतर निकल प्लान और थी चाहरो का ebit इनफार और ये दो जगह का इंट्रेस्ट, are you clear? क्या मिला बोलो अभी तक? फिर EBIT minus interest is equal to EBIT फिर EBIT minus tax at the rate 40% तो हर plan में EBIT आ गया था, हर plan में 40% charge करके क्या मिला आपको? interest, sorry, tax फिर बचा हुआ क्या है? EAT फिर debittant bus plan 4 में आएगा एक मिला, EAT चारो plan में आगया, कैसे आया, EBIT फिर 40% tax लगा के आएगा, अब क्या बोल रहा है, अब डिविडेंट बस plan 4 के साथ आएगा, exactly, डिविडेंट सिर्फ plan 4 में आएगा, कौन सा वाला, preference dividend, कित्य अमांट का, 2,34,000 का, अब जो बचेगा, चारो plan में उसको आप NIA करकर तुमने, हर जेगा क्या निकाल लिया, NIA, समझे की नहीं, NIA आने के बाद क्या किया तुमने, EPS is equal to NIA divided by number of shares, number of shares क्या क्या क्या, सर्फ new और existing जितना था, दोनों का एड़ गार, exactly, ये एक accident point था, new shares तो लेना ही था भाई, हर एक प्लान में new shares, जैसे के पहले प्लान मे जैसे किते हैं, 7,80,000, second plan में किते हैं, 5,20,000, third plan में किते हैं, 3,90,000, last plan में किते हैं, 3,90,000, but, इनके अलाव अभी तो company के पास already, 13,00,000 के shares थे न, yes sir, 13,00,000 number of shares थे, all of you, so हर एक प्लान में existing number of shares भी आएंगे, last bench उदर, भाई साब, कल से इदर बेटा करो, ठीक है, तो हर एक प्लान में number of shares भी आएंगे, कौन से वाले, existing भी आएंगे और proposed भी आएंगे, तो फिर उससे total number of shares आएंगे, ni divided by number of shares करके EPS हाएंगे, फिर DFL is equals to EBIT divided by EBIT minus interest minus preference dividend divided by 1 by T, perfect, DFL यही फॉर्मलिस हाएगा, but DFL का यह फॉर्मला स्रिफ फॉर्थ प्लान में अप्लाया होगा, जहां पर preference dividend है, पहले तीन प्लान में फॉर्मला क्या उसकरोगे मैदम, EBIT divided by EBIT, समझे की नहीं, तो फिर चारो प्लान में financial leverage भी आजाएंगे, EPS तो आई गया, हमें यहां पर एक accident point क्या मिला, number of shares में क्य तो वो नया वाला formula यूज होगा, यह वाला, बाकी सब जगह plan का, DFL का formula will be EBIT divided by EBT, क्यों sir, एक ही case में ऐसे, एक ही question में ऐसा क्यों कर रहे हैं, क्योंकि पहले तीन प्लान में preference dividend ही नहीं है, last plan में, जह पा क्या, समझा क्या, एकदम अच्छे से, 12th question किसने try किया है, बुरोगे, बुरो, माइक लेला आगे, आपको 13 दू, ठेक है, 12th question एक बार मैं पढ़ लेता हूँ, from the following information related to Navya Company Limited for the year ended 31st March 2023, equity shares, क्या लिखा है, 65,50,000 और number of shares है, 10 each, sorry, 10 each अगर face value है, तो number of shares कित है, 6.55 lakhs, number of shares, ठरिक है कि नहीं, then bond है, 12% का, और ये value है, interest बो, interest बो, 73, 730968, 7 lakh, 30,900, 68, okay, ये आगया interest, ये आगया shares, ठीक है, समझा, then sales दिया है, fixed cost, excluding interest बोला मतलब operation का fixed cost है, financial leverage दे रखा है, profit volume ratio दे रखा है, income tax rate applicable दे रखा है, you are required to calculate operating, combined leverage, EPS निकालने बोला है, दम easy है, बोलो क्या किया आपने, sales minus variable किया, फिर contribution आया, sales minus variable कहों से आया तरह, sales पे तुने PV ratio लगाना चाहिए न, PV ratio लगा के मैंने, contribution निकाला, balancing figure तुने variable ले, ऐसा पोल रहे है भाई, sales minus variable contribution direct, अरे, sales पे PV ratio लगा, लो कैसी, 111, into 25%, 27.75, contribution आया, balancing figure आपका, variable cost रह सकता है, contribution तक पहुचे, minus किया तुमने, fixed cost, किते का, 7,15,000, 7,15,000, क्या मिला, EBIT, फिर क्या किया, interest minus किया, interest, interest, 7,30,968 का, जो अपने निकाला था, 7,30,968 का interest minus किया, EBIT आया, फिर tax rate था, tax 39,8710, तो बचा हुआ, profit after tax आया, correct, और फिर, number of shares अपने पास ready है, EPS आ जाएगा, और तीनों leverages भी, दोनों leverages भी आसानी से आ जाएगे, operating पूछा, combined पूछा, financial दिया था आपको, अब सुनो अच्छे से, इस question में sir, ऐसा हो सकता था, किया जैसे आपने उस question में किया था, yes, हो सकता था, हो सकता था, बट है नहीं, तो इसलिए जो वो कर रहा है, वो सही है, तो actually ये जो कर रहे है, ये सही है, coincidence से सही आया, EBT divided by EBT करके दे कि आता है, जो given DFL है वो, अगर आ रहा है मतलब तो सही है, नहीं आ रहा है मतलब वो adjustment है other, in other interest वाला, फिर कैसे solve करेंगे sir, DFL is equal to EBIT by EBT करो, DFL ready है, EBIT ready है, EBT धूणो, और EBT धूणने के बाद, balancing figure interest रहाएगा, sir, ऐसे कैसे possible है कि ये question में भी ऐसा हो सकता था, because this question में balance sheet दिया नहीं था, और financial leverage दिया था, are you very clear, clarity एकदम crystal clear चाहिए, confusion नहीं चाहिए कोई भी अद तक, last question, 13th one, the last question for you guys, falling information, कौन बोलेगा, पीछे पास कर दो माइग, falling information is provided to this, about this company, selling price per unit, variable cost, break-even point, you are required to calculate the operating leverage at sales volume of, 3, 7, 5, 0, and 45,000 units, can we say, ये notes के question, similar question है, similar क्या number change है, बो, sir, पहले sales volume, sales price into sales volume, करेंगे, जो 37, 500 volume, दिया है, उन 221 per unit करेंगे, उसके बाद variable cost minus करेंगे, और उसके बाद हम fix cost निकालेंगे, BEP equals to fixed cost divided by contribution per unit, अपने पास sales per unit minus variable cost, BEP is equal to, fixed cost divided by contribution per unit, contribution per unit, BEP दिया है, और contribution, BEP किता दिया है, 30,000 units, is equal to fixed cost divided by contribution किता है per unit, selling price per unit minus variable cost per unit, करेंगे की नि, 21 minus 13.5, तो किता है आप fix cost, 2,00, 25,000, very good guys, एक number, contribution minus fixed cost, EBIT आजाएगा, और DOL equals to contribution divided by EBIT, और उससे DOL आजाएगा, बहुती जल्दी आगे है सब, सब समझा क्या, आपको fixed cost निकाल लिया था आपने, break even point formula से, अच्छा मुझे break even formula याद नहीं है, तो मैं क्या करूँ, break even formula याद नहीं है मुझे, ये वाला, formula से allergy है सबस, कोई बात नहीं, तुम break even point, point 30,000 पर income statement बनाओ, 30,000 इंटो selling price per unit 21 लो के LCP, 30,000 इंटो 21, 6 lakhs, 30,000, अब same चीज़ variable cost करते है, तो 13.5 इंटो 30,000, 4,5,000, दोनों का difference निकालना है, आगया 2,25, क्या समझा आपको, at break even point, contribution minus fixed cost is 0, means at break even point, contribution is equal to EBIT, समझा की नहीं, break even point, profit आता है क्या, नहीं, तो नीचे EBIT किता आना चाहिए 0, तो जित्ता contribution आया, उतना ही fixed cost आना चाहिए न, येस, तो फिर मेरा fixed cost आ जाएगा, formula यूज किये बगेर, और ये fixed cost में क्या करूँगा, 37,500 as well as 45,000 units पर use करूँगा, क्योंकि units बढ़ाने से fixed cost change, नहीं होता, जब तक वो लोग बोलते नहीं तब तक, correct, तो फिर sales सब जगा निकाल या, variable cost सब जगा निकाल या, contribution सब जगा आ गया, fixed cost तो same ही रखेंगे, 2,25 सब जगा, सब जगा आ जाएगा EBIT, सब जगा मतलब दोनों जगा, 37,500 and 45,000 पर, आपका EBIT भी आ गया, contribution भी आ गया, तो dual आ जाएगा, येस, तो I hope कि ये सब का correct आया हो, five times, three times, in fact class का answer भी five times, three times था, अपने class में same question solve किया था, break you and point था अपना 2,000 units, और पूछा था leverage आपको 2,500 and 3,000 units पर, यादा है क्या है, so as I promised you कि आज आपका lecture, 545 को almost हम लोग end करेंगे, देखिए, wonderful answer, wonderful answer आपने भी बहुत बढ़ी आंसर दीए भाई सबने, बहुत सही आंसर दे रहे हो, तीक अवे, आपके लिए, बहुत अच्छा लागा, माइक आफ कर दो भी, और, ध्यान से सुनना सब लोग, सब लोग ध्यान से सुनना भी, ठीक है, आज का टेक अवे, एक स्टोरी फॉर्म में मैं आपको बता तो, स्टोरी एक बता हूँगा, आपको स्टोरी शुरू करने के बाद खतम हो जाएगी, और आपको समझेगा भी नहीं कि खतम हो गई, कि यारे, क्या ये स्टोरी था कैसर, बट, उससे फिर एक हमें, चीज सामने आएगी हमारे, वो बात करनी है, तो सुनी अच्छे से, एक छोटा सा गाव होता है, जिसका पॉपुलेशन हाडली 200-300 लोग होते है, 200-300 फैमिली नहीं बना लोग, तो ऐसे छोटे से गाव में, बहुत पुराने जमाने की बात है, जहां पर लोग शिकार करके, अपना पेड बरते थे वैसे टाइप में, वहां पर वो जो गाव था, वो बिलकुल नदी किनारे था, जो में बोडोस सब विजुलाईस करना आपको, ठीक है, और वो गाव में, बहुत अच्छे से लोग, सब लोग खुश रहते थे, सब अच्छा था, सड़नली एक दिन, पर वो जो एसे नदी थी, उसमें फ्लेट्स आगे, और यह पूरा गाव का गाव बह गया, इस गाव में, काफी लोग की मौत हो गई, काफी फैमिली इस डिस्ट्रॉई हुए, और एक फैमिली थी, जिसमें से, मतब अब अबने, मतब हस्बंड वाइफ, उस्ट्रॉइफ विद देर फादर, एक उनका बच्चा था, ठीके, हस्बंड वाइफ एक्सपार हो गए, मतब अब बच्चा फैमिली में, डिरेक्ली दादा जी और पोता, समझे, अब, ऐसा हुआ कि, स्टाट स्टाट में तो बहुत नसीब को कोशा दादा जी ने, क्योंकि पोता जो था, वो हार्ली 3-4 यर्स का था, ओके, और दादा जी बोले कि यार, ये गलत एज में गलत चीज हो गई, बढ़ अब क्या करें, जो भी ये जिन्दगी तो है, अब ही चलना तो पड़ेगा आगे, अब होता ऐसे था, कि जैसी ये इनकी मौत हो गई, इसके बाद, इस पोते को खाना खिलाने से लेके, इसकी देखबाल करने के पूरी जिम्मेदारी जो है, वो दादा जी पर आगई, ठीक है, तो दादा जी ने क्या किया फिर, उसको बहुत अच्छे से पाला पौसा, कुछ दिन चलेगे, दो महिने वगरा होगे, एवरी डे वाट वाट वास दरूटीन वास, पांच बजे सुबह उटो, साड़े पांच-छे बजे के आसपास, जैसी उजाला हुआ, यहां पर यह जो घर रेता है, इसको बहार से ऐसे कुछ लॉकिंग का सिस्टेम तो नहीं था, उस वक्त बड़े सा कुछ लकडी वगर आटका दो कुछ, और निगल जाओ, शिकार पर, और दस बजे के आसपास आजाओ, शिकार करकर, फिर वो लकडी से जो भी दर्वाजा लॉक किया था, उसको खोलो, और फिर अंदर पोते को देखो, सब ठीक है क्या, और फिर अपना जो शिकार लाया था, उसे पकाओ और खाओ, एवरी डे रूटीन वोस दिस, वन फाइंट दे वाट हबन, उसको सुलाते सुलाते, इतना टाइम हो गया, कि वो सोने को ही तयार नहीं था, और आगे टाइम बित्ता जा रहा था, और अव्यस्ली दिन आगे बढ़ रहा है, खाने को कुछ नहीं ए, टेंचिन हो रहा है, दोफेर हो गई, बच्चा छोड़ने को तयार नहीं दादाजी को, दादाजी टेंचिन में कि आप कब शिकार पकड़े, कब वापस लाए, और दादाजी वो बच्चे को भी साथ में एजिली नहीं ले जा सकते, विकास वहाँ पर जंगल में शिकार करते हो, तो दादाजी बच्चे को लेकर गए, नदी पार किया, जंगल में गए, और जंगल के बीच में शिकार होता है, वहाँ तक पहुचे जैसे तैसे, बहुत टेंचन में थे दादाजी, रास्ते भर में टेंचन में थे, ये सोच टेंचन के अब क्या होगा, देखते हैं, शाम को पाच्छे बच गए, और रात का अंदेरा गिरने लग गया, जैसे जंगल के बीच में पहुच रहे हैं, बच्चे को मज़ा आ रहा है, बच्चे ने पहली बार घर के बाहर निकला, राइट फ़म डेट क्रॉसिंग रिवर, उसको मज़ा है, कि यार रिवर यो बोट है, हम लोग आगे जाँ हром, चैमिंध कि अंपर के एक प्लेटफर्म होआ करता था, प्रापर बोट नहीं होआ करते थी, प्लेटवर्म होआ करता था, तो प्लेटफ़र्म पर बेटे हैं दोनों, और दादाजी डखेल रहे है, उसको मजा रहा है, थोड़ा हाथ में पानी वानी लगा रहा है, पर एंजॉय कर रहा है, दादाजी टेंशन में आ रहे है, कि यार जाएंगे, कब आएंगे, कब शिकार कब मिलेगा, सब कुछ, रात होने लग गई, जंगल के अंदर और आगे जाती जाते है, मून लाइट वगरा गिर रहा है, बच्चे को और मजा रहा है, बीच में से लाइट गिर रहा है, क्या सीन है, सब जगा पेड़ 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 पूरे, और अलग-अलग आवाजे आ रही है, और दादाजी को उतने टेंशन हो रहा है, कि रात गि यह कहीं से खून आ रहा है यह सीन पूरा चल रहा है एंड तक बीच तक गए दादा जी जंगल के, बच्चे को एक डाली पे बैठाया, जैसे तेसे शिकार किया, जब वो बच्चा डाली पे बैठा था ता फुल एंजॉई कर रहा था, एकदम गाओ की तरफ, पूरा जंगल क्रोस करते होग दादा जी को पसीना आ रहा है यह सोच कर कि यह मरा हुआ जानवर जो मेरे कंदे पे, इसके स्मेल से बाकी जानवर नहीं आना चाहिए यह दर और हम पे अटैक नहीं करना चाहिए और दादाजी के साथ वो जो पोता है जिसका हाथ दादाजी पकड़ कर चल रहा है एक तरफ खूना रहा है दादाजी के पेर से इस तरफ, दूसरे तरफ वो बच्चा मस्त एंजॉई कर रहा है, कूद रहा है, बोल रहा है इतनी रात क्या मस्त लग रहा है सीनी अलग है और फिर देखते देखते वो नदी के पास पहुशे नदी के पास पहुशे वो प्लैटफरम पर जानवर को रखा खुद दोनों बैठे और नदी क्रॉस करने लग गए इस वक्त तो सीनी पूरा अलग था क्योंकि जो मून था उसके लाइट वाटर में गिर रही थी और बच्चे को पूरा अंदेरा और वो जाते वे इतना मुस्त लग रहा था दूसरी तरफ दादाजी सोच रहे कि यह जानवर यहां पढ़ा हुआ है पूरा हुआ कहीं से कोई क्रोकोड़ वगर आना आ जाया और हमको खाना जाया साथ देखते देखते वो नदी क्रॉस किये और अपने घर पहुचे गए स्टोरी खत्म है अब यह स्टोरी में आपको क्या मॉरल लग रहा है बोलो दोनों ने सफर किया सफर इस ट्रैवल कि इंग्लिश वाला सफर अच्छा ट्रैवल किया दोनों ने बट एक ने बहुत एंजॉई किया और दूसरे ने टेंचन में किया एक जिमेदारी की बोज में था और एक को कोई जिमेदारी नहीं थी उसको डर मतलब पता नहीं था कभी ऐसा देखा ही नहीं था कुछ दादाजी बोट टेंचन में था जो बच्चा था वो टाइम को एंजॉई कर रहा था अच्छा इस सबको आप आपके साथ रिलेट कर सकते हो कुछ आप सब लोग सिय कर रहे हो आप सब लोग सिय कर रहे हो और तुम में से कोई दादाजी जैसा कर रहा है और कोई बच्ची जैसा कर रहा है exactly मैं आपको यही बताना चाहता था कि CA करना तो सब को है यहां से जर्णी शुरू यह घर से निकलने तक जंगल तक जाने तक वापस शिकार करके आने तक की जर्णी मतलब ही आपके foundation से इंटर, इंटर से final और final से COP, certificate of membership certificate of practice या whatever, membership तक यह जर्णी सब लोग cross करने वाले है, बस आपको सोचना ही है, कि आपको वो दादा जी बनकर tension में रहना है हर बार या बच्चे जैसा खुशी खुशी अपना सफर पूरा करना है, remember one sentence you will always remember, not now, but आज से 10 साल 15 साल बाद नहीं, यह statement मेरा याद आएगा आपको always remember दोस्तो destiny कभी भी enjoyable नहीं होती है journey enjoyable होती है आप सिय बंजा होगे believe me उदर कुछ नहीं है उदर बस आपको एक degree मिलने वाली है फिर सर कर क्यो रहे यह पूरा journey जो cross होगा ना यह enjoy करना है आपको उस एक दिन वो convocation से प्रफली स्टेशन होगा आपका आप उदर बेटे रहोगे उससे पहले कम से कम पचास लोगों ने आपको पुछ लिया रहेगा आगे जिन्दगी में क्या करेगा क्योंकि उसके पांच दिन पहले तुम सीय बने बस समझ रहे हो सीय बने की बात का क्या सीन है मगर अभी से सीय बने तक का सीन जो है न यह आपकी जिन्दगी के सबसे अच्छे दिन है दोस्तो इसको एंजॉय करते वे आगे बढ़ो एंजॉय करने का मतलब क्लास बंक करेंगे क्या enjoy करने का मतलब है यहाँ पर participate करो the way you are answering I insist, सब लोग answers करो the way you are participating I insist, सब लोग करो यह जो questionnaire था, कल रात मैंने almost आज 7 बज़े बोला solve करने के लिए आपके बास 2 choice थे दोस्तो छोड़ यार, sir को समझता क्या 13 question बेज दिए solve करने के लिए possible है क्या, कल वापस Sunday को भी class रखा है, क्या हमारी जिंदगी नहीं है क्या attitude 1, दादा जी वाला attitude 2, बैट यार solve करते हैं, तू तेरा solve करें, मैं मेरा solve करूँगा बाद में end में cross check करेंगे, किसका जल्दी हुआ और अपना-पना solve कर रहे हो और अगले दिन चलो, कोई फ्रेंड नी है, तुम आगले बैटे हो, सबोस्ट तुम होस्ट लाइट नी हो, तुम लोकल लाइट हो, भाई तुम आगले खुद के घर बैट करेंगे, सब कर रहे हो, तो एक बात समझ लो, कि चली यार, बैटते हैं, स्वालब करते हैं, not enjoyable, journey is enjoyable, I hope you will implement this in your life, everybody, thank you so much, thank you, so much, thank you चली ये तो फिर यहां का lecture आज ही क्लोस करते हैं, और कल मिलते हैं, अगला चैप्टर रहेगा कल, थर्ड चैप्टर रहेगा, कल, थर्ड चैप्टर रहेगा, capital, structure, thank you very much, bye-bye, see you